Audio Jungle. Audio Jungle.
नमस्कार दोस्तों, हम लोग सवाल उठा रहे हैं कि राहुल गांधी कैम्ब्रिज में जाकर भारत के खिलाफ बोले हैं। वो भारत में भी भारत के खिलाफ बोलते हैं, पार्लियामेंट में भी भारत के खिलाफ बोलते हैं और बाहर भी जाकर भारत के खिलाफ बोलते हैं। पिछले दिनों जब भारत जोड़ो यात्रा में निकले हुए थे तो उनसे मीडिया वालों ने पूछा था कि, कि आपके जो चचेरे भाई हैं वरुण गांधी, उन्होंने कृषि कानूनों के मुद्दों पर और दूसरे ऐसे अन्य मुद्दों पर नरेंद्र Modi सरकार पर हमला बोला था, अगर वो कांग्रेस में आना चाहेंगे तो आप क्या करेंगे? तो उस समय राहुल गांधी ने यह कहा था कि वरुण की और मेरे में फर्क इतना है कि वो आरएसएस के मुख्यालय जा चुका है और मैं आरएसएस के मुख्यालय नहीं जाऊंगा, भले मेरी गर्दन काट लेना लेकिन मैं आरएसएस के मुख्यालय में नहीं जाऊंगा। तो उनका साफ सा इशारा था कि हम इनको एडजस्ट नहीं करेंगे अपने यहां, यानी कि गांधी परिवार में जो हमारा परिवार है वही असली गांधी परिवार है, वरुण गांधी को हम स्वीकार नहीं करेंगे। ये क्लियर इंडिकेशन, क्लियर इशारा उन्होंने दिया था। खैर कोई बात नहीं, वरुण गांधी के बारे में लोग ये कह रहे हैं कि वो पिछले काफी समय से नरेंद्र Modi, बीजेपी, इन सब के खिलाफ बोल रहे हैं, काफी बोल भी रहे हैं। कृषि कानूनों के मुद्दे पर काफी मुखर होकर बोले। उन्होंने कहा कि जब हजारों किसान कहीं पर प्रदर्शन कर रहे हैं तो उनकी बात को एड्रेस किया जाना चाहिए, और वो लेख भी लिख रहे हैं। योगी सरकार की कुछ नीतियों के लेकर उन्होंने आलोचना की है। तो देखिए, विदेशों में बैठी हुई ताकत हमारे देश को तोड़ने का प्रयास किस तरीके से करती है कि वरुण गांधी से कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के बाद अब ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने संपर्क साधा और वहां पर भी जॉर्ज सोरोस जैसे किसी व्यक्ति ने पैसा खर्च किया होगा और कहा होगा, अरे यार एक काम करो, राहुल गांधी के कहने से कुछ नहीं होता है, वरुण गांधी को बुलाओ। वरुण गांधी नरेंद्र Modi का सांसद है, बीजेपी का पीलीभीत से सांसद है और ये वायनाड का सांसद तो विरोधी सांसद है, ये तो उनके खिलाफ बोलेगा ही। अगर आप नरेंद्र Modi के खिलाफ वरुण गांधी से कुछ बुलवा लो तो मजा आ जाए। ऐसे ऐसे षड्यंत्र इस देश में चल रहे हैं और बाकायदा ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के जो डायरेक्टर हैं, वाइस चांसलर हैं, जो भी मेन अधिकारी हैं, उनकी तरफ से एक चिट्ठी वरुण गांधी के पास आई और कहा कि आप नरेंद्र Modi की जो डेवलपमेंट के काम है या उनका जो कार्यकाल है उस पर एक स्पीच देने के लिए हमारे यहाँ आ जाएं। अब बताइए, क्या वहां के स्टूडेंट वरुण गांधी की स्पीच पर कोई थीसिस करेंगे या वरुण गांधी कोई ऐसी बात उन्हें बता देंगे कि बहुत भारत के बारे में एक्सक्लूसिव बात होगी जो कोई और नहीं बता सकता, या इंटरनेट के माध्यम से या किसी और सूत्रों के माध्यम से या यूट्यूबर्स के माध्यम से उन्हें नहीं मिल सकती? नहीं, विदेशी ताकतें ये चाहती हैं कि नरेंद्र Modi को हटाया जाए, नरेंद्र Modi को परेशान किया जाए, उनके खिलाफ एक बड़ा नैरेटिव क्रिएट किया जाए कि नरेंद्र Modi के राज में हिंदुस्तान में डेमोक्रेसी खत्म हो चुकी है, किसी को बोलने नहीं दिया जाता है। और ये बात पहले प्रमुख विरोधी दल बोल के गया और अभी उनका चचेरा भाई और बीजेपी का सांसद यहां बोल रहा है। तो वो चिट्ठी वरुण गांधी के पास आई, वरुण गांधी ने साफ इनकार कर दिया, हाथ जोड़ दिया। वरुण गांधी ने यह साबित कर दिया कि वो कम से कम राहुल गांधी से ज्यादा अकलमंद है। वरुण गांधी ने कहा कि भाई मुझे बोलने के लिए किसी के मंच की जरूरत नहीं है, मेरा देश काफी है, मेरी पार्लियामेंट है और मैं प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिख देता हूं, मैं सोशल मीडिया पर बोल देता हूं, मुझे मेरे लेख छप जाते हैं, आर्टिकल्स छपते हैं सब देश के अखबारों में, तो मैं किताबें लिख सकता हूं, तो मुझे किसी के मंच की जरूरत नहीं है, thank you, धन्यवाद, आप अपने पास रखिए। ये तो वरुण गांधी ने ये कह दिया। अब इससे क्या नैरेटिव बन रहा है? इससे नैरेटिव बन रहा है कि जिस वरुण गांधी पर बीजेपी वाले भी जिससे नाराज हैं, कांग्रेस वाले भी जिससे नफरत करते हैं, वो वरुण गांधी राहुल गांधी से एक मैच्योर लीडर के रूप में प्रस्तुत हो रहा है। उसकी छवि अलग तरीके से बनकर आ रही है। नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।